नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है Shree Shyam Classes के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों जैसा कि अपन पशु परिचर भर्ती के लिए दोस्तों कंटिन्यू अपनी तैयारी कर रहे हैं, तो जो भी भाई पशु परिचर की तैयारी करना चाहता है वो हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें दोस्तों। और आपके जितने भी साथी भाई पशु परिचर की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के पास में दोस्तों चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर करें। चलिएगा दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन देखते हैं जो अपनी वेटनरी क्लासेज का है। ठीक है, दूध में खनिज लवण कितने प्रतिशत पाया जाता है? कि दूध में जो खनिज लवण होता है उसकी मात्रा कितना प्रतिशत होती है? तो दोस्तों एक प्रतिशत से भी कम दूध में खनिज लवण पाए जाते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, खीस में मीठापन कितने प्रतिशत पाया जाता है? जो खीस होता है यानी जो पशु ब्याता है तो उसके तीन से चार दिन का जो दूध होता है उसे खीस बोला जाता है। तो दोस्तों उसमें मीठापन कितना प्रतिशत होता है? दो पॉइंट अट्ठारह प्रतिशत दूध में वो खीस में मीठापन होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि घी में सुगंध किस कारण से पाई जाती है? जो घी होता है उसमें एक महक पाई जाती है, सुगंध पाई जाती है, वो किस कारण से पाई जाती है? तो दोस्तों यह सुगंध डाई एसेटाइल और बाई एसेटाइल दोनों के कारण पाई जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ए और बी दोनों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि ईयर नोचिंग किससे संबंधित है, यानी कि कान कुतरना किस पशु से संबंधित है? सुअर, भेड़, बकरी या ऊंट। तो दोस्तों जो ईयर नोचिंग है ये सुअर में देखी जाती है, सुअर में की जाती है ईयर नोचिंग सुअर को पहचानने के लिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, किस पशुओं की पहचान के लिए पेंटिंग पद्धति सबसे ज्यादा प्रचलित की जाती है? <clears throat> तो दोस्तों जो भेड़ें होती हैं उन्हें पहचानने के लिए उनमें सबसे ज्यादा पेंटिंग पद्धति की जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, भेड़ों में पहचान करने के लिए पेंटिंग पद्धति सबसे ज्यादा प्रयोग की जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों कि पशुओं में पहचान की टैटूइंग पद्धति किस पशुओं से संबंधित है? कि पशुओं में दोस्तों पहचान करने की जो टैटूइंग, टैटूइंग पद्धति होती है वो कौन से पशु से संबंधित है? तो दोस्तों जो गोट बकरियां होती है इनके अंदर दोस्तों टैटूइंग की जाती है इन्हें पहचानने के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे कि डी हॉर्निंग किससे संबंध रखता है यानी संबंधित है? कान काटना, सींग काटना, पूंछ काटना या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों जो डी हॉर्निंग है ये सींगों से संबंधित है, सींगों को काटना दोस्तों क्या कहलाएगा? डी हॉर्निंग। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि सींग रोदन के लिए काम में लिया जाता है। जब सींग रोदन किया जाता है दोस्तों उस समय क्या क्या चीजें काम में ली जाती है? तो दोस्तों कास्टिक सोडा भी काम में लिया जाता है, क्यूएच भी काम में लिया जाता है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड भी काम में लिया जाता है। तो राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी सींग रोदन में तीनों की तीनों चीजें काम में ली जाती हैं दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, पशुओं में सींग रोदन जन्म के कितना सप्ताह बाद किया जाना चाहिए? कि जो एनिमल्स होते हैं उनमें सींग रोदन की जो प्रक्रिया है वो जन्म के कितने सप्ताह बाद में दोस्तों किया जाना चाहिए? तो दोस्तों एक से दो सप्ताह के बाद में इनके अंदर दोस्तों सींग रोदन की प्रक्रिया अपनाई जानी चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा दोस्तों कि विश्व में प्रथम कृत्रिम गर्भाधान किसके द्वारा किया गया था? तो दोस्तों विश्व में जो पहला कृत्रिम गर्भाधान है ये लाफार्ड सेलेन के द्वारा 1777 ईस्वी में दोस्तों किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, कृत्रिम गर्भाधान प्रथम बार किस पशु में किया गया था? तो दोस्तों जो कृत्रिम गर्भाधान है ये पहली बार भैंस के अंदर किया गया। किस पशु के अंदर दोस्तों किया गया? भैंस के अंदर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि भेड़ के प्रथम क्लोन से संबंधित सही क्या होगा? तो दोस्तों जो भेड़ का प्रथम क्लोन का नाम क्या है आप सभी को पता है, डोली। और दोस्तों जो डोली है ये उन्नीस सौ छियानवे में स्कॉटलैंड में विकसित की गई थी। दोस्तों जो भेड़ का प्रथम क्लोन था कौन सा? डोली, ये उन्नीस सौ छियानवे में दोस्तों स्कॉटलैंड में विकसित की गई। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, गाय के प्रथम क्लोन से संबंधित सही विकल्प कौन सा होगा? तो दोस्तों गाय का जो प्रथम क्लोन है कागा क्लोन था, जो उन्नीस सौ अट्ठानवे में दोस्तों जापान के द्वारा बनाया गया। गाय का प्रथम क्लोन कौन सा था? कागा। कब बनाया गया? उन्नीस सौ अट्ठानवे में। कौन से देश में? जापान देश में दोस्तों। अगला क्वेश्चन देखिएगा, भैंस का प्रथम और द्वितीय क्लोन कौन सा है? जो भैंस बफेलो होती है उसका प्रथम और दूसरा क्लोन दोस्तों कौन सा है? तो दोस्तों प्रथम क्लोन जो है दोस्तों गरिमा क्लोन है। ठीक है, प्रथम और गरिमा, भैंस का जो प्रथम क्लोन है वो दोस्तों प्रथम के नाम से जाना गया और दूसरा जो क्लोन है ये गरिमा के नाम से जाना गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, भैंस का प्रथम क्लोन कहाँ से विकसित किया गया था? तो दोस्तों जो भैंस का प्रथम क्लोन है ये एनडीआरआई करनाल के द्वारा दोस्तों विकसित किया गया। कहाँ से किया गया था? NDRI national dairy research institute Karnal के द्वारा दोस्तों भैंस का प्रथम क्लोन विकसित किया गया था। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कृत्रिम योनि का तापमान कितना रखा जाता है? तो दोस्तों अगर अपन डिग्री सेल्सियस में बात करें तो 39 से 41 डिग्री सेल्सियस तक उसका तापमान रखेंगे। अगर फ़ारेनहाइट में बात करें तो 102 से लेकर के 106 डिग्री फ़ारेनहाइट, यानी दोनों के दोनों आपके सही हो जाएंगे। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, ए और बी दोनों। ठीक है, डिग्री सेल्सियस की बात करें तो उनचालीस से इकतालीस डिग्री सेल्सियस, फ़ारेनहाइट में बात करें तो 102 से 106 डिग्री फ़ारेनहाइट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि वीर्य कलेक्शन के समय कृत्रिम योनि को कितने डिग्री कोण पर रखा जाना चाहिए? तब दोस्तों वीर्य एकत्रित किया जा रहा हो तो उस समय कृत्रिम योनि को दोस्तों 45 डिग्री के कोण पर रखा जाना चाहिए। कितने डिग्री के कोण पर? 45 डिग्री के कोण पर दोस्तों रखा जाना चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, वीर्य के तनुकरण के लिए क्या मिलाया जाता है? वीर्य के तनुकरण के लिए दोस्तों उसमें क्या चीज मिलाई जाती है? तो दोस्तों अंडे के पित्त भी मिलाया जाता है, फ्रुक्टोज भी मिलाई जाती है, ग्लिसरीन भी। ये सभी के सभी दोस्तों अंडे के वो वीर्य को तनुकरण करने के लिए दोस्तों इनमें मिलाया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, भेड़ के मेमनों की मेमनों की पूंछ काटने की क्रिया क्या कहते हैं? जो भेड़ के मेमने होते हैं दोस्तों मेमनों की जो पूंछ काटने की क्रिया होती है उसे क्या बोला जाता है? तो दोस्तों डोकिंग पूंछ काटने को क्या बोला जाता है? डोकिंग बोला जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे कि भेड़ में डोकिंग क्रिया किस लिए अपनाई जाती है? तो दोस्तों भेड़ में डोकिंग क्रिया होती है ये ब्लू फ्लाई के लिए दोस्तों अपनाई जाती है। दोस्तों ये तो हो गए आपके वेटनरी साइंस के क्वेश्चन। इसके बाद में अपन बात करेंगे राजस्थान जीके के मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चंस के बाद। तो दोस्तों इससे पहले अपन ने वेटनरी साइंस के क्वेश्चंस देख लिए हैं। अब अपन बात करते हैं राजस्थान जीके की क्लास के ऊपर। राजस्थान जीके के क्वेश्चन देखते हैं कि आज का पहला क्वेश्चन क्या है, ईसरदा बांध परियोजना किन जिलों में निर्मित किया गया है? तो दोस्तों जो ईसरदा बांध परियोजना है ये टोंक और सवाई माधोपुर दोनों जिलों में दोस्तों ये परियोजना निर्मित की गई है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान के किस जिले में न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात था? तो दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान का ऐसा कौन सा जिला है जिसमें न्यूनतम ग्रामीण लिंगानुपात था? राइट आंसर हो जाएगा धौलपुर जिला। कौन सा? धौलपुर जिला। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, बी थ्री पवन ऊर्जा परियोजना राजस्थान के किस जिले में स्थापित की गई है? तो दोस्तों यह राजस्थान के जोधपुर जिले में बी थ्री पवन परियोजना स्थापित की गई है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, जोधपुर का महामंदिर उपासना स्थल है। जो जोधपुर का महामंदिर है वो किसका उपासना स्थल है? तो दोस्तों दादू संप्रदाय का, बिश्नोई संप्रदाय का, राम स्नेही संप्रदाय का या दोस्तों नाथ संप्रदाय का। तो दोस्तों जोधपुर का महामंदिर नाथ संप्रदाय का उपासना स्थल है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, अगला क्वेश्चन आता है अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के दौरान जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट कौन थे? तो दोस्तों जो जयपुर के अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे दोस्तों वो थे कौन? विलियम ईडन जो थे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जयपुर के पॉलिटिकल एजेंट थे मेरे दोस्तों।
अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित ठिकानों में से किसने चंवरी कर लगाया था? तो ऐसा कौन सा ठिकाना था जिसने दोस्तों चंवरी कर लगाया था? बीजोल या ठिकाने ने दोस्तों चंवरी कर लगाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, लोद्रावा प्रसिद्ध है। तो दोस्तों जो लोद्रावा है ये जैन समुदाय के लोगों, जैनियों के लिए प्रसिद्ध स्थान है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सिंचाई परियोजना का जिला सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों सबसे पहले बात करें सावन भादो, तो दोस्तों एक कोटा में है, सोम कमलांबा डूंगरपुर में है और सोम कागदर्द उदयपुर में है। और दोस्तों परवन लिपट जो परियोजना सिंचाई परियोजना है जयपुर में ना होकर के दोस्तों ये कहाँ पर है? झालावाड़ में है। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका रॉन्ग हो जाएगा, यानी सही आंसर हो जाएगा इसमें। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बातारी फुलवारी कितने खंडों में विभक्त है? तो दोस्तों जो बातारी फुलवारी है, सबसे पहले तो बात करेंगे विख्यात जो लेखक इतिहासकार हैं विजयदान देथा की दोस्तों यह रचना है। और दोस्तों अभी कितने खंडों में बटी हुई है? तो चौदह खंडों में दोस्तों यह बातारी फुलवारी के हैं। चौदह खंड किसके द्वारा लिखी गई है? विजयदान देथा के द्वारा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पर अवस्थित है? तो दोस्तों शिव समुद्रम जलप्रपात जो है कावेरी नदी के किनारे पर दोस्तों स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान के राज्यपाल पदेन कुला कुलाधिपति होते हैं, यानी राजस्थान के राज्यपाल पदेन कुलाधिपति कौन होते हैं? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएगा आपका राजस्थान के समस्त राज्य राज्य विश्वविद्यालयों के जो अध्यक्ष होते हैं वो कुलाधिपति होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, खसकी घास मुख्य रूप से राजस्थान में पाई जाती है। जो खसकी घास है दोस्तों वो मुख्य तौर से राजस्थान में कहाँ पर पाई जाती है? भरतपुर और टोंक वन विभाग में दोस्तों खसकी घास पाई जाती है राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, राजस्थान विधानसभा के प्रथम प्रोटम स्पीकर कौन थे? जो राजस्थान की विधानसभा है दोस्तों उसके प्रथम प्रोटम स्पीकर किसे बनाया गया था? तो दोस्तों राइट आंसर हो जाएंगे आपका महाराव संग्राम सिंह को दोस्तों राजस्थान विधानसभा का प्रथम प्रोटम स्पीकर बनाया गया। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस षड्यंत्र केस में प्रताप परिबारठ को कारावास दिया गया था? तो दोस्तों जो आपका बनारस षड्यंत्र मुकदमा है इसके अंदर प्रताप परिबारठ को दोस्तों कारावास दिया गया। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से राजस्थान के किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में सर्वाधिक बार राष्ट्रपति शासन लगाया गया था? कि राजस्थान के ऐसे कौन से मुख्यमंत्री हैं जिनके कार्यकाल में सर्वाधिक राष्ट्रपति शासन लगाया गया? तो दोस्तों जो भैरव सिंह शेखावत जी हैं इनके शासनकाल में सर्वाधिक राष्ट्रपति शासन लागू किया गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान के किस भाग में मक्का का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है?
राजस्थान का कौन सा क्षेत्र है जिसमें मक्का का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है? तो दोस्तों दक्षिणी तथा दक्षिणी पूर्वी भाग है, इसके अंदर मक्का का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है राजस्थान के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, निम्नलिखित में से कौन सा राजनीतिक कार्यकर्ता संबंधित देशी राज्य से सम्मिलित नहीं है? तो दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे अपन, इसमें जो आपका रॉन्ग होगा हरिमोहन माथुर दोस्तों करौली से नहीं होंगे, बाकी गोपी लाल यादव भरतपुर से, मथुरा दास माथुर मारवाड़ से और कृष्ण दत्त पालीवाल धौलपुर से। राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर फर्स्ट। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, राजस्थान में कौन से जिलों में जनसंख्या घनत्व 100 व्यक्ति प्रति वर्ग किलोमीटर से कम पाया जाता है? जनगणना 2011 के अनुसार। आपको ऐसे जिले बताने हैं दोस्तों 2011 की जनगणना के अनुसार जिनका जनसंख्या घनत्व 100 प्रति वर्ग किलोमीटर से कम पाया जाता है। तो दोस्तों कौन कौन से जिले हो जाएंगे ये? तो दोस्तों जैसलमेर, बाड़मेर और बीकानेर, ये तीन जिले ऐसे हैं जिनमें जनसंख्या घनत्व 100 वर्ग किलोमीटर से भी कम पाया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि भील जनजाति के पुरुष कमर पर जो वस्त्र लपेटा करते हैं उसे क्या कहा जाता है? भील जनजाति के पुरुष कमर पर जो वस्त्र लपेटा करते हैं उस वस्त्र को दोस्तों क्या बोला जाता है? खोयतू बोला जाता है, जो कमर पर लेटा करते हैं कौन? भील जनजाति के पुरुष। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा कि सीमा सुरक्षा बल द्वारा जनवरी 2022 में राजस्थान की सीमा पर कौन सा अभियान चलाया गया? तो दोस्तों ऑपरेशन सर्द हवा ये सीमा सुरक्षा बल के द्वारा दोस्तों जनवरी 2022 में राजस्थान की सीमा पर चलाया जाने वाला अभियान था। तो दोस्तों ये तो आपकी राजस्थान जीके के क्वेश्चंस हो गए। अब इसके बाद में अपन दोस्तों बात करने वाले हैं जो जनरल साइंस, दैनिक साइंस आती है आपकी, उसके क्वेश्चनों के ऊपर। आज का पहला क्वेश्चन है साइंस की क्लासेस का, देखिएगा कि थायरोक्सिन है। तो दोस्तों थायरोक्सिन जो होता है क्या होता है? एंजाइम होता है, हार्मोन होता है, विटामिन होता है, इनमें से कोई नहीं। दोस्तों थायरोक्सिन एक प्रकार का हार्मोन होता है। क्या होता है? हार्मोन मेरे दोस्तों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सोनार को अधिकतम प्रयोग में लाया जाता है। तो दोस्तों सोनार सबसे ज्यादा किसके द्वारा प्रयोग में लिया जाता है? नौ संचालकों के द्वारा, नाव संचालकों के द्वारा दोस्तों पानी की जहाजों में दोस्तों ये काम में लिया जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, कीटाणु कोशिका किस प्रक्रिया द्वारा बनती है? तो दोस्तों जो कीटाणु कोशिका है वो किस प्रकार से बनती है? तो दोस्तों मियोसिस की जो अवस्था होती है इसी प्रक्रिया से कीटाणु कोशिका बनती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, हीलियम के नाभिक में होते हैं। तो दोस्तों हीलियम के नाभिक में दो प्रोटॉन व दो न्यूट्रॉन उपस्थित होते हैं। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, पौधे के किस भाग से हल्दी प्राप्त की जाती है? तो दोस्तों पौधे की जो जड़ होती है, जड़ से दोस्तों हल्दी की प्राप्त की जाती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, मनुष्य के लिए ध्वनि स्तर कितना होता है? दोस्तों मनुष्य के लिए जो वॉल्यूम स्तर होता है दोस्तों वो 60 डेसिबल का होता है मेरे दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, निम्न में से स्थलीय ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों जो बुध ग्रह होगा आपका, ये स्थलीय ग्रह होता है। कौन सा? बुध ग्रह जो है स्थलीय ग्रह होता है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, मलेरिया की दवा कुनैन किससे प्राप्त होती है? तो दोस्तों जो मलेरिया की दवा कुनैन होती है ये आवर्त बीजी पादप से प्राप्त की जाती है। किससे प्राप्त की जाती है? मलेरिया की कुनैन दवा आवर्त बीजी पादपों से प्राप्त की जाती है मेरे दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत में प्रचुर मात्रा में उपलब्ध महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन कौन सा है? जो भारत में दोस्तों प्रचुर मात्रा में उपलब्ध है और महत्वपूर्ण नाभिकीय ईंधन है तो दोस्तों वो कौन सा है? थोरियम जो है दोस्तों ये भारत के अंदर उपलब्ध है, जो नाभिकीय ईंधन के रूप में काम में लिया जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, नीलम किसकी प्रजाति है? तो दोस्तों जो आपकी नीलम है ये किसकी प्रजाति है? आम की प्रजाति होती है दोस्तों नीलम। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, धान के खेत से कौन सी गैस निकलती है? दोस्तों जो धान का खेत होती है इससे C H four methane gas दोस्तों निकलती है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, सूर्य का आकार पृथ्वी से कितना गुना बड़ा है? तो दोस्तों जो सूर्य का आकार है ये पृथ्वी से लगभग 109 गुना बड़ा है। कितना है? पृथ्वी से सूर्य का आकार 109 गुना बड़ा है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे अब, क्या है क्वेश्चन कि किसी वस्तु का प्रतिबिंब मनुष्य की आंख में कहाँ बनता है? तो दोस्तों जो मनुष्य की आंख है उसमें जो किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब है वो रेटिना में बनता है दोस्तों। कहाँ पर बनता है? रेटिना के अंदर दोस्तों किसी भी वस्तु का प्रतिबिंब बनता है आंख के अंदर। अगला क्वेश्चन देखिएगा, सौर मंडल का सबसे ठंडा कूलेस्ट ग्रह कौन सा है? तो दोस्तों जो नेपच्यून ग्रह है ये सौर मंडल का सबसे कूल, सबसे ठंडा ग्रह होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, रेड डाटा बुक अथवा रेड लिस्ट से संबंधित संगठन कौन सा है? जो रेड डाटा बुक है अथवा जिसे आप रेड लिस्ट बोलते हैं उससे संबंधित संगठन कौन सा होगा दोस्तों? आई you C N जो संगठन है कौन सा? आई you C N संगठन ये रेड डाटा बुक से संबंधित संगठन है दोस्तों। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा, न्यूक्लियर बम बनाने के लिए निम्न में से किसका उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों न्यूक्लियर बम बनाने के लिए निम्न में से यूरेनियम का उपयोग किया जाता है। किसका उपयोग किया जाता है? यूरेनियम का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि स्थिति विज्ञान निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? जो स्थिति विज्ञान है दोस्तों निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो दोस्तों यह विश्राम की स्थिति से संबंध रखता है स्थिति विज्ञान। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, एनीमोमीटर से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? तो दोस्तों एनीमोमीटर होता है ये पवन के वेग को मापने के लिए दोस्तों काम में लिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा कि डेंगू एक बुखार है जो उत्पन्न होता है तथा दूसरे मनुष्य में पहुंचता है। तो दोस्तों डेंगू एक बुखार है जो दोस्तों वायरस के द्वारा तो फैलता है और दोस्तों एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में दोस्तों मादा एना जो एडिस मच्छर होता है दोस्तों इसके द्वारा फैलता है। तो दोस्तों डेंगू किसके द्वारा फैलता है? वायरस के द्वारा, और एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति के द्वारा किसमें फैलता है? एडिस मच्छर से। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा सांप जहरीला नहीं होता है? तो दोस्तों जो अजगर होता है यह जहरीला सांप नहीं होता है। तो दोस्तों इसी तरीके से आप वेटनरी साइंस, राजस्थान जीके और दैनिक साइंस के कंबाइंड क्वेश्चंस देखने के लिए जुड़े रहें आपके अपने यूट्यूब चैनल Shree Shyam Classes के साथ में दोस्तों, और चैनल को दोस्तों सभी भाइयों के पास में शेयर जरूर करेंगे। Thank you दोस्तों, धन्यवाद।